नमस्कार दोस्तों, मैं मीनाक्षी अपनी आज की इस वीडियो में लेके आई हूँ ये जिगजैग डिज़ाइन। ये जो हमारा डिज़ाइन है, एक सिलाई का डिज़ाइन है। एक सिलाई है जिसको हमने रिपीट करना है दोनों तरफ से, चाहे वो सीधी तरफ हो चाहे वो उल्टी तरफ हो। और ये देखने में भी डिज़ाइन दोनों तरफ एक जैसा ही लगता है, चाहे ये डिज़ाइन का सीधा हिस्सा हो या कि डिज़ाइन का उल्टा हिस्सा हो। इस डिज़ाइन के लिए हमें 12 के मल्टीपल में फंदों की ज़रूरत होगी, एक फंदा एक्स्ट्रा डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, और दो होंगे हमारे इसमें एच स्टिच। आज का जो डिज़ाइन है वो हम डालेंगे 27 फंदों के साथ। 12 के मल्टीपल में 24 फंदे, एक फंदा एक्स्ट्रा डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए 25 फंदे और दो होंगे हमारे इसमें एच स्टिच। हमारा जो ये डिज़ाइन है ये हमने पूरा गार्टर स्टिच रो में बुनना है और इसकी जो हम गार्टर स्टिच रो बुनेंगे वो सारी हम सारे फंदे सीधे बुनते हुए बुनेंगे। पहला फंदा एच स्टिच जो है उसको हमने बिना बुने उतारना है, उसके बाद सारे फंदे हमारे सीधे बुने जाएंगे दोनों तरफ से। एक ही सिलाई है जिसको हमने दोनों तरफ से रिपीट करना है और पूरे फंदे जो होंगे हमारे, जो जितने भी फंदे हैं पैटर्न के उनको हमने सीधा बुनना है। पहली सिलाई हमारी बेस रो है, फाउंडेशन रो जिसको बोल, बोलते हैं, और इसको हमने दोहराना नहीं है। इसमें हमने सारे फंदे बुनने हैं। ये क्योंकि ये फंदे डालने के बाद पहली सिलाई है हमारी, तो इसमें हमने सारे फंदे सीधे बुनने हैं। फंदे डालने के बाद पहली सिलाई जो होगी उसमें सारे फंदे बुने जाएंगे और एच स्टिच जो होगा वो भी हमने बुनना है और सारे फंदे हमने सीधे बुनने हैं। पूरी सिलाई हमारी सीधी बुनी जाएगी, जितने भी फंदे हैं, चाहे वो एच स्टिच है चाहे वो पैटर्न के फंदे हैं। तो ये सारे फंदे हम सीधे बुनेंगे। अभी हम यहां से अपना डिजाइन शुरू करेंगे। ये एक ही सिलाई है जिसको हमने बार बार दोहराना है। पहला फंदा बिना बुने उतारा, उसके बाद हमने छह फंदे सीधे बुनने हैं। जो साइड में हमने शुरू करना है अपना डिजाइन, तभी हमने यहाँ पे जो है छह फंदे सीधे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच और ये छह। छह फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदे इकट्ठे बुनेंगे और उनको भी हमने सीधा ही बुनना है। सारे फंदे हमने सीधे बुनने हैं पूरे पैटर्न में। दो फंदे इकट्ठे बुने, इसके बाद चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बुनने के बाद यहाँ पे हम एक नया फंदा बनाएँगे, एक फंदे को दो बार बुनते हुए। एक बार इस फंदे को इस तरह से बुना, दूसरी बार पीछे से, तो एक फंदे के हमने दो फंदे बनाए। यहाँ दो फंदे इकट्ठे बुने थे, यहाँ हमने एक नया फंदा बनाया तो हमारे फंदों की काउंटिंग पूरी होगी। ये हो गया हमारे डिजाइन का एक, एक, एक हिस्सा। यहाँ पे एच स्टिच के साथ हमने छह फंदे बुने हैं। जब भी हम इस डिजाइन को शुरू करेंगे, पहली सिलाई जो भी होगी हमारी, स्टार्टिंग के जो फंदे होंगे सिलाई के, उसमें हमने एच स्टिच के साथ छह फंदे सीधे बुनने हैं। अब यहाँ पे बीच में जब हम एक का दो, एक फंदे के दो फंदे बनाने के बाद बीच में जब हम फंदे बुनेंगे तो यहाँ पे हमने पांच फंदे सीधे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार और ये पांच। मतलब कि एच स्टिच के साथ हमारे छह फंदे होंगे सीधे। फंदा बढ़ाने के बाद बीच में जब हमने दोबारा इसी डिजाइन को शुरू करना है तो हमारे पांच फंदे सीधे होंगे। पांच फंदे सीधे। अब यहाँ पे दो फंदे इकट्ठे बुनेंगे। दो फंदे इकट्ठे बुनने के बाद चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। इस फंदे को दो बार बुनेंगे ताकि हमारे पास एक नया फंदा भी आए। तो ये हो गए एक फंदे के दो फंदे। एच स्टिच, इसको हमने सीधा बुनना है। तो ये होगी हमारे डिजाइन की मेन सिलाई। एक ही सिलाई है तो यही मेन सिलाई है। अब इसको जब दूसरी तरफ से बुनेंगे तो उसी तरह से शुरू करेंगे जिस तरह से हमने इस तरफ से शुरू किया था। ये उल्टी तरफ है तो पहला फंदा मैं उल्टे में बिना बुने उतारूंगी। उसके बाद छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच और ये छह। अब यहाँ पे अगर हम यहाँ देखेंगे तो ये वो फंदा है जिसको हमने पिछली बार दो फंदे इकट्ठे बुनते हुए बनाया था। यहाँ पे हमने ये फंदा जो है दो का एक किया था, वो फंदा है। तो इस चीज का हम ध्यान रखेंगे कि इस फंदे को जब हमने सिलाई चेंज करनी है तो इस फंदे के साथ अगला फंदा मिला के दो फंदे इकट्ठे बुनेंगे। तो ये हो गए हमारे दो फंदे इकट्ठे। अब यहाँ पे चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब यहाँ अगर इन फंदों को देखेंगे तो ये दो फंदे वो हैं जो हमने एक फंदे को दो बार बुन के बनाए थे। तो जब दूसरी बार, पहली बार एक बार ये सिलाई बुनने के बाद जब उसी सिलाई को हमने दोहराना है तो पहले फंदे को हमने दो बार बुनना है।
एक बार बुना, उसी फंदे को दूसरी बार बुना, एक के दो फंदे किए। तो ये हो गया हमारे डिज़ाइन का एक पोर्शन। अब यहाँ पे फिर पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब फिर आ गया ये फंदा जो हमने दो फंदे इकट्ठे बुने थे, दो का एक किया था। तो ये फंदा और इसके साथ दूसरा फंदा, दो फंदे मिला के दो का एक किया। चार फंदे, एक, दो, तीन, चार चार फंदे सीधे और इस फंदे के साथ हमने दो फंदे बनाने हैं। तो ये जो है एक ही सिलाई है मेन, जिसको हमने बार बार दोहराना है। इसी तरह से दोनों तरफ़ से, चाहे वो सीधी तरफ़ हो या उल्टी तरफ़ हो, सीधी तरफ़ इसकी जिस तरफ़ हमारे बॉर्डर की चेन होगी उस तरफ़ होगी और दूसरी तरफ़ हमारा उल्टा पोर्शन होगा। लेकिन ये देखने में दोनों तरफ़ से, चाहे इसका आगे का हिस्सा है, पिछले का पिछला हिस्सा है, दोनों तरफ़ से देखने में ये डिज़ाइन जो है एक जैसा लगता है। एक ही सिलाई है क्योंकि उसी को हम बार बार रिपीट कर रहे हैं। अगर आप चाहो तो इसको अपने पूरे प्रोजेक्ट में भी इस्तेमाल कर सकते हो या कि इसका छोटा पोर्शन बॉर्डर के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, जिस तरह से आपको अच्छा लगे।